एवं विचार्य स पार्श्वस्थिते ग्रामे रात्रि निवासम कर्तुम कंचित गृहस्थमुपागतः। एवं विचार्य, ऐसा विचार करते हुए स पार्श्व स्थिते, ये संधि पद है, संधि अलग करें, सह धन पार्श्व स्थिते, सह का मतलब होता है वह, पार्श्व मतलब होता है पास में, स्थिते का मतलब हुआ स्थित, ग्रामे गांव में, रात्रि निवासम, रात्रौ निवासम इति रात्रि निवासम, यह समासिक पद है, समास अलग करें तो इसका रूप बनता है रात्रौ निवासम, रात्रि में निवास, सप्तमी तत्पुरुष समास का यहाँ प्रयोग हुआ है। कर तुम, करने में या करने के लिए, कर तुम यह कृदंत पद है, तो हम कृदंत अलग करते हैं तो क्री यह धातु है और इसमें तुमुन प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। इस तरह से स्वरूप बनता है कर तुम। क्री का मतलब होता है करना और तुमुन प्रत्यय का प्रयोग जो है के लिए अर्थ में होता है। तो कर तुम का तात्पर्य क्या हुआ? करने के लिए। कंचित किसी गृहस्थमुपागतः, किसी गृहस्थी के घर वह के पास गया। तो ऐसा विचार करके, क्या विचार करके कि रात्रि का अंधकार फैल रहा है और ऐसे में पद यात्रा जो है शुभ नहीं है, ऐसा विचार करके वह किसी गृहस्थी के पास गया, पास के गांव में किसी गृहस्थी के पास गया। तो निश्चित रूप से इस तरह की स्थितियां किसी के भी साथ हो सकती है, जैसा उस निर्धन व्यक्ति के साथ हुआ, क्योंकि उन्हें जहाँ जाना था वह स्थान दूर था और मार्ग में अंधेला हो गया, रात्रि हो गई। तो ऐसे में आगे बढ़ना शुभ नहीं है, यह विचार करके वह पास के गांव में किसी गृहस्थी के पास गया और उनसे रात्रि के लिए आश्रय उन्होंने मांगा। तो करुणो परो गृही तस्मै आश्रयं प्रायच्छत, और उसके द्वारा केवल रात्रि मात्र के लिए आश्रय मांगे जाने पर करुणो परो, करुणा करने वाले या दयालु गृही गृहस्थी ने तस्मै उसके लिए आश्रयं प्रायच्छत, आश्रय दे दिया। अर्थात उसने आश्रय मांगा तो स्वाभाविक रूप से गांव में कुछ लोग होते हैं जो दया करने वाले होते हैं, परोपकार करने वाले होते हैं, दूसरों के दुख दर्द को समझने वाले होते हैं और ऐसे अवसर पर वे उनकी सहायता के लिए तत्पर होते हैं। तो ऐसा ही उस पास के गांव में कोई दयालु व्यक्ति था जिनसे सहायता मांगे जाने पर उस निर्धन व्यक्ति को उन्होंने रात्रि के लिए आश्रय दे दिया।
विचित्रा दैव गति, किंतु दैव कहते हैं भाग्य को, विचित्रा मतलब विचित्र या अनोखा गति, तो भाग्य की गति जो होती है अनोखी होती है, अर्थात कब क्या घटना घट जाए ये कहा नहीं जा सकता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम जो चाहते हैं वैसा ना होकर के कुछ उसका विपरीत भी हो जाता है, या हम जितना चाहते हैं उससे अधिक हमें प्राप्त हो जाता है। तो विचित्रा दैव गति है, भाग्य की गति जो है विचित्र होती है। तस्यामेव रात्रौ तस्मिन् गृहे कश्चन चौरः गृहाभ्यन्तरः गृहाभ्यन्तरं प्रविष्टः। तस्यामेव, तस्याम धन एव इति तस्यामेव, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। रात्रौ, रात्रौ इसमें रात्रि मूल शब्द है, सप्तमी विभक्ति एक वचन का यह रूप है। तो तस्यामेव रात्रौ उसी रात्रि में, तस्मिन गृहे उसी घर में, आ, तस्मिन कह रहे हैं, यहां भी क्या हो रहा है, तद मूल शब्द है और नपुंसकलिंग, सप्तमी विभक्ति एक वचन का यह रूप है। क्यों? क्योंकि इसके सामने जो शब्द आया है गृह, तो तस्मिन गृह कह रहे हैं, यहाँ भी विशेषण विशेष संबंध है, तो तस्मिन का प्रयोग जो है किसके लिए कहा गया है, गृह के लिए कहा गया है। तो गृह जो है यहाँ विशेष्य पद है और तस्मिन जो है यह विशेषण पद है। तो जब विशेष्य में विभक्ति का प्रयोग, जिस विभक्ति का प्रयोग हो उसी विभक्ति का प्रयोग जो है विशेषण में होता है। तो गृह शब्द में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है, इसलिए तद शब्द में भी सप्तमी विभक्ति का प्रयोग हुआ। तो तस्मिन गृहे उसी घर में, कश्चन चौरः, कश्चन कह धन चन इति कश्चन, चौरः चोर, गृहाभ्यंतरम गृह धन अभ्यंतरम, अभ्यंतरम अर्थात घर के भीतर, प्रविष्टः प्र उपसर्ग है, विष धातु है, क्त प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो तस्याम एव रात्रौ उसी रात्रि को, तस्मिन गृहे उसी घर में, किस घर में, जिस घर में उस निर्धन व्यक्ति को आश्रय दिया गया था, जहां वह निर्धन व्यक्ति रुका हुआ था, उसी घर में उसी रात्रि को कश्चन चौरः कोई चोर, गृहाभ्यंतरम प्रविष्टः रात्रि में घर में प्रवेश किया। तत्र निहितामेकाम मंजुषाम आदाय पलायितः।
अब वह निर्धन व्यक्ति वहाँ रुका हुआ था। वहाँ रात्रि में एक चोर आया। तत्र वहाँ निहिताम एकाम, निहिताम धन एकाम इति निहिताम एकाम, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। तो निहित अर्थात रखे हुए, एकाम एक, मंजुसाम, मंजुसा कहा जाता है पेटी को, पेटी या संदूक जिसको हम कहते हैं। आप चित्र में देख भी पा रहे हैं। तो ये जिस तरह से संदूक हमारे घरों में होता है, उसी तरह से उस गृहस्थी के घर, जिसके घर निर्धन व्यक्ति रुका हुआ था, वहां कोई चोर प्रवेश किया और उसके घर में रखे हुए एक संदूक या पेटी को आदाय लेकर पलायितः भाग गया। तो आदाय यह जो शब्द है, आ उपसर्ग है, दा धातु और ल्य प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो ले, दा का मतलब होता है देना, लेकिन इसमें जब आ उपसर्ग का प्रयोग हो जाता है तो उसका अर्थ क्या हो जाता है, उसका विपरीत होता है। जैसे आ, गच्छ का मतलब होता है जाना और आगच्छ का मतलब होता है आना। तो गच्छ मतलब जाओ और आगच्छ मतलब आओ। तो इस तरह से दा, दा धातु है, दा का मतलब होता है देना और उसमें आ उपसर्ग का प्रयोग हो गया तो क्या हो गया इसका तात्पर्य, लेकर। तो तत्र निहिताम एकाम मंजुसाम आदाय पलायितः, तो वहां रखे हुए एक पेटी को, एक संदूक को लेकर चौरः पलायितः, वह चोर जो घर के भीतर प्रवेश किया था वह भाग गया। चौरस्य पादध्वनिना प्रबुद्धोतिथिः चौर संकया तमन्वधावत अगृह्णाच्च परम विचित्र घटनाम घटत। अब होता क्या है, हम अपने घरों में जब सोते हैं, बढ़िया सुखपूर्वक सोते हैं, अच्छी निद्रा आती है, लेकिन किसी अपरिचित स्थान पर, किसी नए स्थान पर जब हमें रात्रि शयन करना होता है, तब हमें ठीक से नींद नहीं आती है, एक बेचैनी सी लगी रहती है। तो वैसा ही उस निर्धन व्यक्ति के साथ भी हो रहा था। वह जिस घर में रुका हुआ था, रात्रि तो उसको गुजारना था, तो वहां रुका हुआ था, लेकिन उसे नींद नहीं आ रही थी। और जैसे ही चोर के आने की आहट हुई, वह तो एक तो पहले से ही जाग रहा था, नींद ठीक से आई नहीं थी, तो चौरस्य पाद ध्वनिना, चोर के पैरों की आवाज़ को सुनकर, अर्थात किसी के घर में रात्रि का अंधकार है और ऐसे समय में कोई व्यक्ति उस घर में आया है, कूदा है, उसके पैरों चल रहा है, तो उसके चलने की आवाज़, किसी सामान से टकराने की आवाज़, इससे प्रबुद्धोतिथि है। वह प्रबुद्ध कहते हैं जागा हुआ, तो जागा हुआ वह अतिथि चौर संकया, चोर की आशंका से तमनुधावत, उसका पीछा करने लगा, अगृह्णाच्च, और उसको पकड़ लिया। परम परंतु विचित्राम घटत, और जैसे ही वह चोर को पकड़ लिया, फिर से एक विचित्र घटना घटी। क्या घटना घटी अभी हम देखेंगे, लेकिन सबसे पहले अभी यह जो वाक्य है, इस वाक्य के व्याकरणिक तत्वों पर चर्चा करते हैं। चौरस्य, चौर मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति एक वचन का यहाँ प्रयोग हुआ है। पाद ध्वनिना, पादाभ्याम ध्वनिना इति पाद ध्वनिना, पादयोः ध्वनिना इति पाद ध्वनिया, पैरों की ध्वनि से। यहाँ पर द्वितीय षष्ठी तत्पुरुष समास द्विवचन का रूप है। क्या? पाद ध्वनिना, पादयोः ध्वनिना इति पाद ध्वनिया। षष्ठी, देखिए ध्यान दीजिएगा, तत्पुरुष समास के जो भेद होते हैं द्वितीय से लेकर सप्तमी तक के, इसका जब हम समास विग्रह करते हैं तो तीनों वचनों में इसका विग्रह किया जा सकता है। यहाँ पर यह जो शब्द आया है पाद ध्वनिना, चूंकि पैर जो है दो होते हैं इसलिए इसका प्रयोग जो है द्विवचन में किया जाएगा। इसलिए जब हम इसका समास विग्रह करेंगे पाद ध्वनिना इस शब्द का, तो क्या होगा? पादयोः ध्वनिना, दोनों पैरों की ध्वनि से प्रबुद्ध, प्रबुद्धोतिथि है। यहाँ यह संधि पद है, संधि हम अलग करते हैं, प्रबुद्ध धन अतिथि है इति प्रबुद्धोतिथि है, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ। तम अन्वधावत, तम धन अनु धन अधावत, तम धन अनु, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। अनुधन अधावत, यहाँ पर यण स्वर संधि का प्रयोग हुआ। अगृह्णाच्च, और उसको पकड़ लिया, अगृह्णात धन च इति अगृह्णाच्च, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। परम विचित्राम अघटत, विचित्राम धन अघटत, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। तो चौरस्य पाद ध्वनि नाम, चोर की पैरों की ध्वनि से प्रबुद्ध अतिथि, जागा हुआ अतिथि, चौर संकया, चोरी की आशंका से या चोर के प्रवेश किए जाने की आशंका से तम अनुधावत, उसका वह अनुसरण करने लगा, उसका वह उसके पीछे भागने लगा, उसका, उसके पीछे वह जाने लगा। अगृह्णाच्च, और वो चोर जो भाग रहा था उस चोर को पकड़ लिया। और जैसे ही वह चोर को पकड़ लेता है, परम विचित्राम घटत, और ऐसे समय में ही एक विचित्र घटना घटती है। क्या घटना घटती है? चौरः एव उच्चैः क्रोशितुम आरभत, चौरोयम चौरोयम इति। चौरः एव उच्चैः क्रोशितुम आरभत, चौरोयम चौरोयम इति। चौरः एव अर्थात जो चोर था वह ही उच्चैः जोरों से क्रोशितुम आरभत, क्रोशितुम धन आरभत, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है, संधि अलग करेंगे तो क्रोशितुम धन, क्रोशितुम धन आरभत ऐसा होगा। तो चौरो यम, चौरह धन अयम इति चौरोयम, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तो चौरह एव उच्चैः क्रोशितुम आरभत, चोर ने ही उच्चैः बहुत जोरों से क्रोशितुम चिल्लाना आरंभ कर दिया। क्या चिल्लाना आरंभ कर दिया? चौरोयम चौरोयम इति, यह चोर है, यह चोर है, ऐसा वह चोर ही बहुत जोरों से चिल्लाने लगा, आवाज करने लगा। तस्य तार स्वरेण प्रबुद्धाः ग्रामवासिनः स्वगृहात् निष्क्रम्य तत्रागच्छन् वराकमतिथिमेव च चौरं मत्वा अभर्त्स्यन्। अब वह जो चोर था, जो उस निर्धन व्यक्ति के द्वारा पकड़ लिया गया, और जैसे ही पकड़ लिया जाता है तब वह चोर है वह स्वयं ही यह चोर है, यह चोर है ऐसा करके चिल्लाने लगता है। अब तस्य उसके तार स्वरेण बहुत जोरों से की आवाज से, उस चोर की आवाज से जो तेजी से आवाज कर रहा था, उस आवाज से प्रबुद्धाः जागे हुए ग्रामवासिनः, ग्रामस्य वासिनः इति ग्रामवासिनः, यहाँ षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ है। तो गांव के वासियों ने, वासियों, वासी स्वगृहात अपने घरों से निष्क्रम्य निकल कर तत्रागच्छन वहाँ आए, वराक मतिथि में और उस बेचारे अतिथि को, वराक कहते हैं बेचारा, अर्थात जो विवश था, अब कुछ कर नहीं सकता था, क्या कर सकता था, तो वराक मतिथि में भाग्य का मारा हुआ था, तो इसलिए वराक शब्द का प्रयोग किया गया है। तो वराक, वराकम धन अतिथिम धन एव, तो यहाँ वराकम धन अतिथि, अतिथिम यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ और अतिथिम धन एव यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। तो उस बेचारे अतिथि को च, च का मतलब होता है और, यह अव्यय पद है, चौरम मत्वा चोर मानकर अभर्त्स्यन उसकी भर्त्सना करने लगे, अर्थात उसकी निंदा करने लगे। देखिए, जो चोर चोरी करके जा रहा था वह उस निर्धन व्यक्ति के द्वारा जो वहाँ अतिथि बना हुआ था उसके द्वारा पकड़ लिया गया, लेकिन जैसे ही वह चोर पकड़ा जाता है वह स्वयं ही चिल्लाता है कि यह चोर है, यह चोर है, और उसके इस आवाज़ को, इस ऊंची आवाज़ को सुनकर गांव के लोग जाग जाते हैं। और न केवल जाग जाते हैं अपितु तो कहाँ चोर आया है, कहाँ चोर आया है, चलो पकड़ते हैं उसको, देखते हैं, ऐसा करके गांव के लोग जो है स्वगृहात निष्क्रम्य अपने घर से निकलकर तत्रागच्छन वहाँ आए। कहाँ आए? जहाँ यह आवाज़ आ रही थी, यह चोर है, यह चोर है, ऐसा जहाँ आवाज़ आ रहा था वहाँ आए। और वहाँ आए तो क्या देखते हैं, वह जो अतिथि जो कुछ समय पहले उनके गांव में आया था और आश्रय मांग रहा था कि मैं अपने पुत्र के पास जा रहा हूँ और रात्र हो गया है, अब रात में जाना ठीक नहीं है, मुझे रात्रि भर के लिए विश्राम करने के लिए आश्रय चाहिए, आप में से कोई आश्रय देंगे क्या? इस तरह की जो बातें कर रहा था वह अतिथि ही, वह बेचारा अतिथि ही वहाँ था। और वह जो चोर था वो उस गांव का एक रक्षा पुरुष था। तो उस रक्षा पुरुष के द्वारा, अर्थात गांव की जो रखवाली करने वाला है उसके द्वारा वह अतिथि जो था उसको चौरो अयम चौरो अयम, यह चोर है, यह चोर है, ऐसा कहा गया। तो उनकी बात को सत्य मानकर और अतिथि को चौरम मत्वा चोर मानकर अभर्त्स्यन उसकी भर्त्सना करने लगे, अर्थात उनकी निंदा करने लगे। अरे तुम कैसे हो, हमने तुमको आश्रय दिया और तुम हमारे ही गांव में चोरी कर रहे हो, अर्थात तुम चोरी करने के लिए आए हो, तुम ठग हो, तुम बहिरूपिया हो, ऐसा करके लोग जो है उनकी निंदा करने लगे।
यद्यपि ग्रामस्य आरक्षी एव चौर आसीत्। यद्यपि वास्तव में ग्रामस्य, ग्राम मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है गांव का आरक्षी, रक्षा करने वाला, एव चौर आसीत। चौर आसीत, आ, इस शब्द को हम, आ, यहाँ संधि है, संधि को अलग करेंगे तो रूप बनेगा चौरह धन आसीत इति चौर आसीत। विसर्ग संधि का यहाँ प्रयोग हुआ है। यद्यपि गांव का आरक्षी ही, एव, एव का मतलब होता है ही, यह अव्यय पद है। तो यद्यपि गांव का आरक्षी ही चौर आसीत, चोर था, तत्क्षणमेव रक्षा पुरुषः तम अतिथिम चौरोयम इति प्रख्याप्य कारागृहे प्राक्षिपत। तत्क्षणमेव, तत् धन क्षणम धन एव इति तत्क्षणमेव। यहाँ तत् धन क्षणम, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ, क्षणम धन एव पुनः व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। इस तरह से रूप बन जाता है तत्क्षणमेव। रक्षा पुरुषः, रक्षा पुरुष अर्थात उसी क्षण ही रक्षा पुरुष ने तम अतिथिम, उस अतिथि को जो उस गांव में अतिथि बनकर आया है, निर्धन व्यक्ति, उस अतिथि को चौरो अयम, यह ही चौ, चोर है, इति प्रख्याप्य, ऐसा सिद्ध करके कारागृहे प्राक्षिपत, कारागृह में डलवा दिया। देखिए, मैं इस गांव का रक्षा करने वाला हूं, मेरा गांव काम है गांव में घूम घूम कर जब आप सभी सोते रहते हैं तब गांव की रखवाली करना, और मैं ऐसा कर रहा था और यह गांव में आया हुआ अतिथि ये संदूक, यह पेटी चोरी करके भाग रहा था जो मेरे द्वारा पकड़ लिया गया। ऐसा लोगों के सामने उस रक्षा पुरुष ने, उस आरक्षी ने यह सिद्ध कर दिया और ऐसा करके फिर लोगों ने उसको क्या किया, कारागृह में बंद कर दिया। अग्रिमे दिने, अग्रिमे दिने स आरक्षी चौर्याभियोगे तम न्यायालयम नीतवान। अग्रिमे दिने, अगले दिन, स आरक्षी, यह संधि पद है, सह धन आरक्षी थी, सह आरक्षी, वह आरक्षी, वह रक्षा पुरुष, चौर्याभियोगे, चोरी के अभियोग में, तम उसको, उस निर्धन व्यक्ति को, न्यायालयम, न्यायालय को, नीतवान ले आया। तो रात्रि में तो उसको पकड़ करके बंद कर दिया गया और फिर जैसे ही दिन हुआ वैसे ही उस आरक्षी के द्वारा जिस पर चोरी का अभियोग था ऐसे उस निर्धन व्यक्ति को न्यायालय ले आया गया।
न्यायाधीशो बंकिम चंद्र उभाभ्याम पृथक पृथक विवरणम श्रुतवान। न्यायाधीशः बंकिम चंद्र, वहाँ जो न्यायाधीश थे उनका नाम बंकिम चंद्र। तो बंकिम चंद्र उभाभ्याम दोनों से, उभाभ्याम शब्द जो है इसमें यह, यह द्विवचन का शब्द है और दोनों से पृथक पृथक भिन्न भिन्न विवरणम वृत्तांत को श्रुतवान सुना। अर्थात जैसे उसको न्यायालय में प्रस्तुत किया गया, न्यायाधीश बंकम बंकिम चंद्र ने दोनों से पृथक पृथक सुना। ऐसा नहीं कि दोनों को आमने सामने खड़ा नहीं किया, उन्होंने एक को पहले बुलाया, हाँ क्या क्या घटना हुआ आप बताओ, फिर अब उनको जाने दिया और दूसरे को बुलाया, फिर उनसे कहा गया कि हाँ बताओ क्या क्या हुआ। तो इस तरह से न्यायाधीश ने उन दोनों से बारी बारी से क्या घटनाक्रम हुआ था, क्या विवरण हुआ था, क्या वृत्तांत हुआ था, इस प्रकरण को उन्होंने ध्यानपूर्वक सुना। सर्वं वृत्तंतम अवगत्य स तम निर्दोषम अमन्यत आरक्षिणम च दोषभाजनम। सर्वं वृत्तंतम अवगत्य, वृत्तंतम अवगत्य, वृत्तंतम धन अवगत्य, अवगत सर्वम धन अवगत्य, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। अवगत्य यह जो शब्द है इसको हम अलग करना चाहें तो अव उपसर्ग है, गम धातु है और ल्य प्रत्यय है, तो इस तरह से रूप बन जाता है अवगत्य। तो सर्वम मतलब सब, वृत्तम सभी वृत्तांत को, अवगत्य भली भांति जानकर, स वह, तम उसको, निर्दोषम अमन्यत उसको निर्दोष माना, उन्होंने उसको निर्दोष माना। किसको? जिस पर दोष लगा हुआ था, जो दोष का भागी गांव के लोगों के द्वारा सिद्ध किया गया था, उस आरक्षी के द्वारा जिसको दोष का भागी सिद्ध किया गया था, उसको न्यायाधीश बंकिम चंद्र चटर्जी ने संपूर्ण घटनाक्रम को जानकर उसको निर्दोष माना, अमन्यत माना। आरक्षिणम च और आरक्षी को दोष भाजनम, दोष का भागी उन्होंने पाया। यह तो उन्होंने जान लिया कि गलती किसने किया है, किस पर दोष लगाया गया है, जिस पर दोष लगाया गया है वह दोषी है या जिसने दोष लगाया है वह दोषी है। यह उन्होंने संपूर्ण वृत्तांत को दोनों से पृथक पृथक सुनने के पश्चात निर्णय तो कर लिया, किंतु प्रमाणाभावात, प्रमाण के अभाव के कारण स निर्णेतुम नाशक्नोत् प्रमाणाभावात, प्रमाण प्रमाणस्य अभावात या प्रमाणानाम अभावात, यहाँ पर षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ है। प्रमाणम धन अभावा, अभावात ऐसा कहें तो यहाँ दीर्घ स्वर संधि होगा, अर्थात इस शब्द में संधि भी है और समास भी है। तो समास अलग करेंगे तो षष्ठी तत्पुरुष समास, प्रमाणानाम अभाव व प्रमाणस्य अभाव, अभावात, और तो इस तरह से षष्ठी तत्पुरुष हुआ। और प्रमाणम प्रमाण धन अभावात ऐसा कहते हैं तो यहाँ दीर्घ स्वर संधि होगा। तो किंतु प्रमाण अभावात, प्रमाण के अभाव के कारण से सनिर्णेतुम, यह संधि पद है, संधि अलग करें तो सह धन निर्णेतुम, वह या वे निर्णेतुम निर्णय करने के लिए नाशक्नोत, न धन अशक्नोत इति नाशक्नोत, यहाँ दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ। तो किंतु सत्य क्या है उसको तो वो जान लिए, लेकिन प्रमाण के अभाव होने के कारण से वे निर्णय करने में समर्थ नहीं थे। अब देखिए, न्यायाधीश के समक्ष वो जानते तो हैं सच्चाई क्या है, लेकिन प्रमाण जो हैं वो उसके विपरीत है, क्योंकि गांव वाले लोग भी कह रहे हैं कि नहीं, हमने देखा है कि आरक्षी ने इस व्यक्ति को पकड़ा है जो चोरी कर रहा था। गांव के लोग भी कह रहे हैं। अब न्यायाधीश के पास जब उस व्यक्ति की बात सुनते हैं, उस निर्धन व्यक्ति की बात सुनते हैं, तो उनकी बातों को सुनकर उन्हें सच्चाई तो पता चल गया कि वास्तव में सत्य क्या है, किंतु वे अब ऐसी स्थिति में निर्णय कैसे कर सकते हैं। यदि वे प्रमाणों के आधार पर निर्णय देते हैं, अभी उपलब्ध जो प्रमाण है उसके आधार पर निर्णय देते हैं, तो न्याय उन्हें नहीं दिखता है। ऐसी स्थिति में वे क्या करते हैं, ततो तौ अग्रिमे दिने उपस्थातुम आदिष्टवान। ततो, ततो तौ, यहाँ भी यह भी संधि पद है, ततः धन तौ, ऐसा संधि विच्छेद होगा और यहाँ पर सं, विसर्ग संधि का प्रयोग यहाँ हमको देखने को मिलता है, ततः धन तौ इति विसर्ग संधि। तो ततो तौ, तब तौ उन दोनों को अग्रिमे दिने अगले दिन उपस्थातुम आने के लिए, उपस्थित होने के लिए आदिष्टवान आदेश दिया। अब आज वे सच्चाई तो जान लिए, लेकिन निर्णय नहीं कर पा रहे हैं कि यदि आज हम निर्णय दे दें तो न्याय संगत नहीं होगा, इस बात को भली भांति जानते हैं। इसलिए उन्होंने अपने लिए थोड़ा समय लिया और फिर उन दोनों को अगले दिन उपस्थातुम उपस्थित होने के लिए आदिष्टवान, आदेश दिया। उपस्थातुम, यह जो शब्द आया है, यह कृदंत शब्द है। उप, धन, स्था, धन, तुमुन इति उपस्थातुम, उपस्थित होने के लिए आदिष्टवान, आदेश दिया। अन्येद्युः तौ न्यायालये स्व स्व पक्षम पुनः स्थापितवन्तौ। अन्येद्युः दूसरे दिन, तौ वे दोनों न्यायालये न्यायालय में स्व स्व पक्षम अपने अपने पक्ष को पुनः स्थापित वंतौ अपने अपने पक्ष को उन्होंने फिर से रखा। तौ यह जो शब्द है यह भी सामासिक पद है। इसका जब हम समास विग्रह करते हैं तब इसका रूप होता है सह च सह च इति तौ। इसी तरह से जैसे बालकौ कहते हैं, यह भी समासिक पद है। बालकः च धन बालकः च इति बालकौ, रामः च रामः च इति रामौ। तो यहाँ पर तौ जो आया है क्या है, यह सामासिक पद है, परीक्षाओं में पूछा भी जाता है। तो इस तरह के प्रश्न आ सकते हैं आपकी परीक्षा में, तो इसके लिए भी आपको तैयार रहना है। अन्येद्युः दूसरे दिन, तौ वे दोनों, न्यायालय न्यायालय मूल शब्द है, सप्तमी भक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है न्यायालय में। न्यायस्य आलयः इति न्यायालयः, ऐसा करते हैं तो यह सामासिक रूप हुआ। तो न्यायालय इस पद को यदि हमें समास विग्रह करना होगा तो क्या होगा, न्यायस्य आलये, न्यायस्य आलये इति न्यायालये, षष्ठी तत्पुरुष समास, न्याय का घर, न्याय का मंदिर। तो अन्य दूसरे दिन वे दोनों न्यायालय में स्व स्व पक्षम अपने अपने पक्ष को पुनः स्थापित वंतौ, स्थापित किए। तदैव कश्चित् तत्रत्यः कर्मचारी समागत्य न्यवेदयत् यत् इतः क्रोशद्वयान्तराले कश्चित् जनः केनापि हतः। अब जिस समय वे दोनों न्यायालय में उपस्थित होकर अपना अपना पक्ष रख रहे थे, तदैव तभी कश्चित कोई तत्रत्यः वहां तत्रत्यः वहां कर्मचारी समागत्य, कर्मचारी के पास आकर न्यवेदयत निवेदन किया, यत कि इतः यहां से क्रोशद्वयांतराले दो कोस के अंतर में कश्चित जनः कोई व्यक्ति केनापि किसी के द्वारा हतः मारा गया है। आइए इसके सामासिक, आ, इसके व्याकरणिक जो तत्व हैं उनको देखते हैं। तदैव तद धन एव इति तदैव, कश्चित कह धन चित इति कश्चित, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। समागत्य सम धन आगत्य इति समागत्य, आ, सम धन आ धन गम धन ल्यप इति समागत्य। इस तरह से हम इसका क्या करेंगे, आ, जो कृदंत हैं अर्थात धातु हैं और प्रत्यय हैं उन्हें पृथक करेंगे। तो यह जो शब्द है समागत्य, इसमें दो उपसर्गों का एक साथ प्रयोग किया गया है। वे दोनों उपसर्ग हैं सम और आ। सम धन आ धन गम धातु और ल्यप प्रत्यय, ये इतना मिलकर के बनता है समागत्य, और इसका तात्पर्य होता है आकर। न्यवेदयत निवेदन किया। कोशद्वयांतराले, कोशद्वय धन अंतराले इति कोशद्वयांतराले, यहाँ दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। कश्चित जनः कह धन चित धन जनः, कह धन चित विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ। चित धन जनः यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। इस तरह से केनापि, केन धन अपि इति केनापि, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। तो तदैव जिस समय वे दोनों अपना अपना पक्ष वहां न्यायालय में स्थापित कर रहे थे, उसी समय वहां कोई कर्मचारी आगर आकर निवेदन किया कि यहां से दो कोस की दूरी पर कोई व्यक्ति किसी के द्वारा मार डाला गया है। तस्य मृत शरीरम राजमार्गम निकषा वर्तते। तस्य उसके, यह किसके लिए प्रयोग हुआ है? यह उस मृत व्यक्ति जो है उसके लिए प्रयुक्त है। तस्य उसके अर्थात उस मरे हुए व्यक्ति के, मृत शरीरम मरा हुआ जो शरीर है अर्थात शव कहते हैं, शव या जिसको हम लाश कहते हैं, जो निर्जीव शरीर होता है वह। राजमार्गम निकषा राजमार्ग के निकट, राजमार्गम राज्ञः मार्गम इति राजमार्गम, यहाँ षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ है। तो राजमार्ग के निकसा निकसा का तात्पर्य होता है निकट या पास में वर्तते है। तो उसका शरीर जो है आ, किसी को मार दिया गया है और उसका शरीर जो है राजमार्ग के निकट है, ऐसा कोई कर्मचारी न्यायालय में आकर बताता है और कहता है, क्या कहता है? आदिश्यताम किम करणीयमिति। आदिश्यता आदिश्यताम अर्थात आदेश दीजिए, किम करणीयम इति, किम मतलब होता है क्या, करणीयम इति मतलब करना चाहिए, करणीयम धन इति करणीयम इति, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। करणीयम क्री धातु है और अनियर प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, तो इस तरह से इसका रूप बनता है करणीयम। करना, अनियर प्रत्यय का प्रयोग जो है चाहिए के अर्थ में होता है। तो क्री धातु में अनियर प्रत्यय का प्रयोग हुआ तो रूप बना करणीयम, अर्थ हुआ करना चाहिए। आदिश्यताम किम करणीयम, आदेश दीजिए क्या करना चाहिए।